तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung galaxy के चार आपको हिडन फीचर बताने वाला हूँ, या भी बोल सकते हैं आपको चार टिप एंड ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि samsung galaxy के हर मोबाइल पे आपको मिल जाएगी। ये क्या हिडन फीचर है या क्या हिडन ट्रिक है, आपको कहाँ मिलेगी, कैसे यूज करेंगे, तो आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ हिडन फीचर। तो यहाँ सबसे पहले जो फीचर बताने वाला हूँ वो है गैलरी को लेके, या भी बोल सकते हैं वीडियो प्लेयर को लेके। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में कोई वीडियो देख रहे हो और अगर आपको वीडियो भी सुनना है और साथ में कोई दूसरा काम भी करना है, तो अगर आप उससे बाहर आ जाएंगे तो वीडियो पॉज हो जाता है। बट आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर, उससे क्या होगा, आपका जो वीडियो है वो तो चलता ही रहेगा, उसका साउंड आपको बाहर मिलता रहेगा। मतलब कि अगर आप वीडियो से बाहर भी आ जाएंगे तो भी आपको उसका ऑडियो सुनेगा। कैसे? तो लाइक मैंने यहाँ पर आ गया और मैंने अपनी एक वीडियो यहाँ पर प्ले कर ली है। तो आप देखेंगे दोस्तों मैं इसको यहाँ पर करूंगा क्या, यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करके मैं ओपन इन उसको वीडियो प्लेयर में क्लिक कर लूंगा। वीडियो प्लेयर में ओपन होने के बाद
ये जो चार जीबी वाला है ये आपके जो भी मोबाइल की जो मेमोरी होगी उससे
तो आप देख रहे होंगे आवाज़ आ रही है। तो अभी आप देख रहे होंगे इसकी आवाज़ आपको सुन रही है। अब मैं यहाँ पर इसको कर लेता हूँ, थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेटिंग पे क्लिक करके इसको यहाँ पर कर लेता हूँ प्ले ऑडियो ओनली पे, इसको क्लिक कर देना है आपको। और उसके बाद यहाँ पर क्लिक कर देंगे और आप बाहर भी आ जाएंगे तो भी आपको ये साउंड वीडियो चल रही है।
उससे कम हो जाएगी। लाइक जैसे मेरा मोबाइल एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला है तो एक सौ अट्ठाईस जीबी।
ये आप देखेंगे आपको ये वीडियो यहाँ पर आपका चल रहा होगा, ऊपर दिख रहा होगा, ये आपकी वीडियो प्ले हो रही है, मतलब कि उसका ऑडियो आपको अभी तक सुनाई दे रहा है। तो सबसे पहला टिप या सबसे पहला फीचर आपको यही था। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड बताने वाला हूँ वो भी आपका गैलरी से रिलेटेड है। गैलरी में दोस्तों होता क्या है, यहाँ पर कुछ सारी फोटोज या वीडियोस हम बार बार इकट्ठी हमसे हो जाती हैं और डुप्लीकेट्स हो जाती हैं, बट उसको छांटने में बहुत दिक्कत होती है। तो samsung गैलरी में आपको एक ऑप्शन मिल रहा है अब, उसके अंदर क्या कर सकते हैं, जो भी आपके पास डुप्लीकेट्स होंगी वो आपको फाइल मिल जाएगी और आप उसको इजीली डिटेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। उसके लिए आपको गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद यहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है और यहाँ पर व्यू डुप्लीकेट्स पे क्लिक करेंगे तो जितने भी आपके डुप्लीकेट्स चीज़ होंगी या डुप्लीकेट फाइल्स होंगी आपको सब यहाँ पर मिल जाएगी। आप इजीली उनको फाइट करके वहां से डिलीट कर सकते हैं। तो दूसरा ऑप्शन आपको ये था। उसके बाद दोस्तों जो तीसरा फीचर बताने वाला हूँ वो बहुत ही कमाल का है। दोस्तों होता क्या है, हमको जब हमें कुछ टाइप करना रहता है और बहुत सारी चीज़ें टाइप करना रहती है, तो ऐसा एक एक करके टाइप करेंगे तो बहुत टाइम लग जाता है कुछ लिखने के लिए। तो हम चाहते हैं कि मुझे टाइप करना ना पड़े, हम बोल के उसको इजीली टाइप कर सकें। हम बोल सकते हैं कि आप बोलेंगे और इजीली वहाँ पर टाइप हो जाए। तो उसके लिए भी आपको samsung कीबोर्ड में एक फीचर मिलता है। उसके लिए आपको यहाँ पर देखेंगे samsung कीबोर्ड में जाना है, यहाँ पर आपको ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर उसको अलाउ कर देना है माइक के लिए। जैसे ही आप उसको अलाउ करेंगे और यहाँ पर दोबारा क्लिक करेंगे, ये आपसे एग्री करने को बोलेगा, जो भी फॉर्मेलिटी मांगेगा आपको उसको ओपन कर लेना है और यहाँ पर आप लिख सकते हैं हेलो।
तो देख रहे हैं जैसा कि मैं बोल रहा हूँ ऑटोमेटिक वहाँ पर लिखता जा रहा है और आप उसको इजीली वहाँ पर सेंड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप चाहें तो उसकी लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, लाइक आपको यहाँ पर कोई दूसरी लैंग्वेज करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करके उसकी लैंग्वेज भी यहाँ पर चेंज कर लेना है, जिससे कि आपको कोई दूसरी लैंग्वेज में भी इनपुट करना है तो वहाँ पर आप उसकी इनपुट चेंज कर लीजिए लैंग्वेज का और वहाँ पर भी उसका यूज़ कर पाएंगे। तो ये ऐसे वर्क करता है, बहुत ही शानदार ऑप्शन है। आपको कोई लिखना हो आप क्विकली वहाँ पर लिख सकते हैं, हाय फ्रेंड, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप, तो आप देखेंगे उन्होंने फटाक से लिख लिया। तो ये ऐसे वर्क करता है, बहुत ही शानदार फीचर है दोस्तों। ये वाला फीचर तो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वाला फीचर भी पसंद आया होगा। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको इन सब में से कौन सा अच्छा फीचर लगा। क्या दोस्तों जो लास्ट बताने वाला हूँ फोर्थ, बहुत ही कमाल का फीचर है, ये भी बहुत ही कमाल का है दोस्तों। होता क्या है, हम कभी कोई इंस्टाग्राम चला रहे हो या कोई फेसबुक या कोई भी सोशल मीडिया पे कुछ भी ब्राउजिंग कर रहे हो, हमें वहाँ पर कोई भी एक फ़ोटो मिल जाती है जिसमें कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, हमें वो टेक्स्ट को निकालना है। तो टेक्स्ट अगर आप उसका स्क्रीनशॉट लेंगे तो आपको खाली वहाँ पर फोटो ही फोटो आती है, आपको टेक्स्ट नहीं मिलता। पर अगर आप चाहते हैं किसी फोटो में से टेक्स्ट निकालना तो आप बहुत ईजिली कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ से इसको बैक करता हूँ, मान लीजिए ये मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, इस पर मुझे इसका टेक्स्ट निकालना है, तो मैंने यहाँ पर एच पैनल को ऑन करा हुआ है। आपको उस पर एच पैनल पे जाना है, यहाँ पर क्लिक कर लेना है किसी पे भी। आपको जिस टेक्स्ट को कॉपी करना है या जिस टेक्स्ट को आपको जिसमें को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है आपको उस पर जाना है और वहां से उसको डन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप डन पे क्लिक करेंगे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा एग्जैक्ट टेक्स्ट का, आपको दिख रहे होंगे, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। उसको क्लिक करने के बाद आपको दिख जाएगा क्या क्या मैटर कॉपी हो रहा है, आपको उसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको जहां भी जाना है उस पर जाके आपको वहां पर जहां भी जाना है, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, जहां भी जाना है आपको उस पर सिंपल यहाँ पर क्लिक करना है और पेस्ट कर देंगे तो जो भी मैटर था वो पूरा यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा, पूरा जो भी मैटर था यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। ऐसी अगर कोई दूसरी फोटोज में भी होगा तो लाइक मैंने यहाँ पर जैसे थंबनेल ही बना रखा है, मुझे इसमें से निकालना है तो मैंने यहाँ पर उसको यहाँ से क्लिक करा, एच पैनल को निकाला या रेक्टेंगल पे क्लिक करा, मैंने यहाँ डन करा, तो यहाँ पर भी मुझे एग्जैक्ट टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। मतलब कि आप कोई सी भी फोटो में से ये निकाल सकते हैं। सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है और वहां से आप कॉपी और पेस्ट इजीली कर पाएंगे। तो ये फीचर भी बहुत शानदार फीचर है। इसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे। डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर एच पैनल पे। एच पैनल पे जाने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है स्मार्ट सिलेक्ट पैनल, तो आपको इसको ऑन कर लेना है। इसके साथ वहां पर आप उसको ऑन करने के बाद जैसे ही आप यहाँ से उसको स्वैप करेंगे तो आपका एच पैनल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आपको किसी भी कोई सी भी मेथड यहाँ पर ले सकते हैं, आपको जिसमें से भी लेना है आपको उस पर क्लिक करना है। जिस एरिया का आपको टेक्स्ट को निकालना है आपको उस पर क्लिक करना है और वहां से एग्जैक्ट टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा टेक्स्ट वहां पर एग्जैक्ट हो जाएगा, जो कि बहुत शानदार तरीके से ये फीचर वर्क करता है। मुझे तो भैया मुझे तो सारे फीचर पसंद है जो कि मैंने आपको अभी बताया है। उम्मीद है कि आपको भी इसमें से बहुत सारे फीचर पसंद आए होंगे या फिर कुछ पसंद आए होंगे। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इसमें से कौन से फीचर पहले पता थे या पता नहीं थे तो कौन से आपको अच्छे लगे। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी तो वो डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मुझे पता लगे कि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है और मैं और अच्छे अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने की और कोशिश करूं। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.